तो यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने अपने मोबाइल फ़ोन के dialer पैड को ओपन कर दिया। यहाँ पर आप background में एक लड़की का photo देख रहे होंगे। तो जैसे ही यहाँ पर मैं कंटेक्ट में आऊँगा तो यहाँ भी आपको background में लड़की का photo दिख रहा होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के dialer पैड के background में इस तरीके से photo सेट कर सकते हैं। आप चाहे तो अपना भी लगा सकते हैं, अपनी गर्लफ्रेंड का photo भी लगा सकते हैं। तो dialer पैड के background में photo सेट करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के dialer पैड से बैक आना होगा। तो जैसे ही आप dialer पैड से बैक अपने मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले मैं अपने मोबाइल फ़ोन के dialer पैड को वापस से ओपन कर दूंगा। तो जैसे ही मैं ओपन कर दूंगा तो जैसा कि आप देख रहे हैं इस वक्त मेरे मोबाइल फ़ोन के dialer पैड के background में कोई भी photo सेट नहीं है। तो जैसे ही मैं कंटेक्ट में आऊँगा तो यहाँ भी आपको background में कोई भी photo नहीं दिख रहा होगा। तो अब मैं ये देखिए रिफ्रेश भी मैंने कर दिया, नहीं आ रहा है। तो अब मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ अपने मोबाइल फ़ोन के dialer पैड के background में photo सेट करके दिखाने वाला हूँ। तो dialer पैड में photo सेट करने के लिए आपको dialer पैड से बैक आना होगा। तो यहाँ पर आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की जरूरत पड़ने वाली है। टोटल तीन एमबी की एप्लीकेशन है और उस एप्लीकेशन की खास बात यह, उस एप्लीकेशन में आपको कोई भी अकाउंट किसी भी जीमेल आईडी से साइन इन होने की जरूरत नहीं है और ना ही आपको उस ऐप में कोई ऐड देखने को मिलेंगे। दो बेनिफिट है इसके। टोटल तीन एमबी की एप्लीकेशन है, एक मिनट में इंस्टॉल हो जाएगी। तो इंस्टॉल होने के बाद आपको उस ऐप में कोई भी अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं, किसी भी जीमेल आईडी से साइन इन होने की जरूरत नहीं और ना ही आपको उसमें कोई ऐड देखने को मिलेंगे। तो उस ऐप का नाम क्या होगा, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर आना होगा। तो जैसे ही आप अपने प्ले स्टोर पर आएंगे तो आपको सर्च वाले आइकन पर सर्च करेंगे D E S I G N E R, आपको डिजाइनर टूल्स लिख के सर्च कर देना होगा। तो जैसे ही आप डिजाइनर टूल लिख के सर्च करेंगे तो आपको दूसरी ऐप आ जाएगी डिजाइनर टूल प्रो के नाम से। तो आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर देना। जैसा कि आप देख रहे हैं वन मिलियन प्लस डाउनलोड है, तीन एमबी की एप्लीकेशन और थ्री प्लस की रेटिंग मिली है। तो आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर देना है। तो जैसे ही आप इस ऐप को इंस्टॉल कर देंगे तो इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद इस ऐप का आपके मोबाइल फोन में कुछ ए टाइप का लोगो देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन में इस ऐप को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो जैसा कि मैंने आपको वीडियोस के शुरू में बताया था, इस ऐप में आपको किसी भी जीमेल आईडी से अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है। आपके सामने डायरेक्ट ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको बॉटम में तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे, कलर पिकर का, ग्रिड वाले का, मौका वाले। तो आपको तीसरा ऑप्शन मौका पावर लेके आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप तीसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो प्लस के निशान देखने को मिलेंगे, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप को। तो आपको पहला वाला ऑप्शन पोर्ट्रेट के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप पोर्ट्रेट वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपको पहला ऑप्शन आएगा अलाउ डिजाइनर टूल, तो आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो जैसे ही आप परमिशन को अलाउ कर देंगे तो आप अपनी गैलरी में आ जाएंगे। तो गैलरी में आने के बाद यहाँ पर अब आपको जिसका भी photo सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं इसी लड़की का photo ले लेता हूँ। तो जैसे ही आप लड़की किसी का भी photo लेंगे तो photo लेने के बाद आपको ऊपर दिख रहा होगा मॉकअप ओवरले, तो ये ऑप्शन ऑफ है, तो आपको इस ऑप्शन को एनेबल कर देना यानी कि ऑन कर देना। तो जैसे ही आप इस ऑप्शन को ऑन करेंगे उसके बाद आपको दूसरे प्लस के साथ नीचे सेटिंग्स का आइकन दिख रहा होगा, तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपको पहला वाला ऑप्शन जो ओपेसिटी, तो आपको ओपेसिटी को हंड्रेड परसेंट कर देना है। तो जैसे ही आप ओपेसिटी को हंड्रेड परसेंट करेंगे दूसरा मिलता है वर्टिकल एलिगेंस। वर्टिकल एलिगेंस आप अपने photo को ऊपर और यानी कि नीचे सेंटर स्क्रीन में ला सकते हैं। तो जैसे आप अपने photo को सेंटर स्क्रीन में लाएंगे तो सेंटर स्क्रीन में लाने के बाद आपको हॉरिजॉन्टल का ऑप्शन मिलता है, इससे आप अपने photo को लेफ्ट और राइट यानी कि लेफ्ट राइट कर सकते हैं सेंटर स्क्रीन में। जैसे ही सेंटर स्क्रीन में कर देंगे आपको कोई कंफर्म कोई सेव करने की जरूरत नहीं, आपको नीचे से डायरेक्ट से बैक आ जाना है। तो जैसे ही बैक आ जाएंगे तो अब मैं आपको लाइव प्रूफ से बताऊंगा कि हमारे dialer पैड के background में photo सेट हुए नहीं, उसको चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल फोन के dialer पैड को ओपन करेंगे। देखिए आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ हमारे मोबाइल फोन के dialer पैड के background में photo सेट हो गया। तो जैसे यहाँ पर मैं कंटेक्ट में आऊंगा तो यहाँ भी आपको background में photo दिख रहा हो। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो अपने मोबाइल फोन के dialer पैड के background में photo लगा सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिए। Thank you.